हे वाट्सप गाइज वीडियो गाइज आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप अपने Poco M3 या फिर किसी भी Poco and Redmi के डिवाइस में जिसमें की 4k वीडियो रिकॉडिंग का अप्चन देखने को नहीं मिलता है उसमें आप 4k वीडियो रिकॉडिंग का अप्चन एनवल के सकते हो, मेरे पास Poco M3 है एंड इसके कैमरा में यहां पर मैं आपको दिखा दूँ तो देख सकते हो अभी two options देखने को मिलते है recording में 1080p and 720p इसमें 4K video recording का option देखने को नहीं मिलता है वाट इस वीडियो को अगर आप end तक watch कर लोगे तो आप अपने Poco के किसी भी device या फिर Redmi के किसी भी device में 4K video recording का option आप 4K video recording कर लेखने तो इसके लिए मैं आपको बता दूँ एक camera application को आपको इस्टॉल करना पड़ेगा जिसकी link में आपको description में देदूगा तो आपको इसको इसको इस्टॉल कर लेना है इस्टॉल करने को बाद आपको जो इसको open कर लेना है यहां पर मैं आपको बता दूँ आपको official camera उससे भी जादा है यहां पर आपको modes देखने को मिल जाते हैं और बहुत सारे यहां पर features भी उससे जादा देखने को मिल जाते हैं तो इसके other features की यहां पर बात नहीं करेंग यहां पर आपको जो है यह video quality का option देखने को मिल जाता है यहां पर आप देख सकते हैं तो इसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना आपको back आजाना है & back आने के बाद आप जो है 4K में video's record कर सकते हैं इस camera से ठीक है तो यहां पर आप देक सकते हैं video's record होने लगीए 4K में आपैसे वीडियो's record कर सकते हैं आपके पास और बेटवाइस हो कोई देखत नहीं है इसमें 4K वीडियो recording नहीं है तो इस कैमरा को इस्ट्रॉल करो एंड 4K वीडियो रिकॉर्ट कर सकते हो आयो कि आप सभी को वीडियो पसंदा यो कि अच्छी लगी लाइक कर दीजिए चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन पर क्लिक करना मत भूलना मैं विल्कॉप से ने अच्छी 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 विडियो में थैंक्स ववचिं एंड बाइ